Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका English Advantage यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैंने कुछ Spotting Error के क्वेश्चंस लिए हैं और ये Best Spotting Error के क्वेश्चंस हैं। सेम इस तरीके इस तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे सभी Banking और सभी SSC एग्जाम्स में। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ इस पूरे वीडियो क्लास को आप एंड तक देखिए, काफ़ी कुछ आपको सीखने को इसमें मिलेगा और काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स मैं इसमें इसमें आपको डिस्कस करूँगा। और ये ये वीडियो क्लासेस आपको हिंदी में भी मिलेंगी और इंग्लिश टू इंग्लिश भी इनको मैं अपलोड कर रहा हूँ। तो इंग्लिश टू इंग्लिश जो जानना चाहते हैं या पढ़ना चाहते हैं वो सभी स्टूडेंट्स भी इन क्लासेस को देख सकते हैं। तो देखिए ये इस तरीके के क्वेश्चंस इस समय पूछे जा रहे हैं। यहाँ पर देखिए ये ऑप्शंस का सीक्वेंस देखिए, normally A B C D E होता है, ए बी सी डी और उसके बाद नो एरर। लेकिन यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर ये सीक्वेंस अलग तरीके से दिया गया है और क्वेश्चन का पैटर्न भी बिल्कुल अलग तरीके से दिया गया है। अब यहाँ पर देखिए no no less than twenty persons were killed in the air crash yesterday. अब यहाँ पर देखिए हम यहाँ पर पर्सन्स की बात कर रहे हैं और पर्सन्स हैं काउंटिंग, काउंटेबल, और काउंटेबल के लिए हम लेस नहीं लगाते, लेस तो हम क्वांटिटी के लिए लगाते हैं, less quant, less sugar, less oil, ठीक है। जब हमें गिनना होता है तो उसके लिए हम फ्यू लगाते हैं, फ्यू, ठीक है। और यहाँ पर then चूंकि लगा हुआ है इसलिए यहाँ पर हम बोलेंगे no fewer than, no fewer than, यानी ए में इसका, ए इसका सही आंसर होगा और ए दिया है फिफ्थ में तो फिफ्थ इसका सही आंसर आपका होगा, ठीक है। आगे देखिए the world we live presents an endless variety of fascinating problems which excite our wonder and curiosity. देखिए प्रॉब्लम्स चूंकि चूंकि प्लूरल है इसलिए एक्साइट यहाँ पर सही है, इसमें एस नहीं आएगा, ये सही है। और यहाँ पर देखिए प्रेजेंट्स इसलिए सही है क्योंकि ये वर्ड के साथ लगा हुआ है, वर्ड सिंगुलर है तो प्रेजेंट सही है। लेकिन यहाँ पर एक प्रपोजिशन मिसिंग है, the world we live in, we are living in a world, ठीक है। या तो आप ऐसे बोलिए we are living in a world, या फिर ऐसे बोलिए the world we live in. तो यहाँ पर इन जो है ये मिसिंग है, यानी ए पार्ट जो है इसमें कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ मतलब इन की मिसिंग है इसमें, और ए इसमें आपका आंसर होगा ए, क्योंकि ए दिया है फिफ्थ में, ठीक है। आगे देखिए एक ये काफी अच्छा क्वेश्चन है, मैनी आ स्टूडेंट। देखिए मैनी आ स्टूडेंट मतलब कई सारे स्टूडेंट, लेकिन मैनी जब आप लगाएंगे तो यहां पर आप स्टूडेंट्स बोलेंगे, लेकिन मैनी ए जब लगाएंगे तो यहां पर केवल स्टूडेंट बोलेंगे। तो मैनी आ स्टूडेंट ये सही है फ्रेज, लेकिन ये चूंकि स्टूडेंट सिंगुलर है, स्टूडेंट इसलिए सिंगुलर है क्योंकि ये ए के आगे लगा हुआ है, और ए के आगे चूंकि ये लगा हुआ है इसलिए स्टूडेंट सिंगुलर है तो ये वर्ब भी यहां पर सिंगुलर आएगी, ठीक है। तो इज इसमें आपका सही आंसर होगा, यानी बी इसमें सही आंसर होगा। बी दिया है फोर्थ में, तो फोर्थ इसमें आपका सही आंसर होगा। देखिए S B I P O 2020 की वैकेंसी आने वाली है, फरवरी में इसकी वैकेंसी आ जाएंगी और इसमें मैं अभी एक ऑफर चला रहा हूँ S B I P O 2020 का मेरा पेड कोर्स यदि आप एक साल के लिए ज्वाइन करेंगे तो इसमें मैं bank clerk का कोर्स आपको टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट दूंगा और इस कोर्स को आप एग्जामिनी डॉट इन यहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं बैंक पीओ के कोर्स में जाके। पहले आपको साइन अप करना है, फिर आप ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। अब देखिए, after their marriage the two brothers do not see eye to eye on any issue. Do not see eye to eye का मतलब है कि वो एग्री नहीं करते किसी भी इशू पर। तो टू ब्रदर्स तो यहां पर सही है, do not भी सही है, see eye to eye phrase भी सही है, they do not agree, they do not agree on something, ठीक है, तो ऑन भी सही है, they do not agree on any issue, any issue भी सही है। फिर गलत क्या है यहां पर देखिए, ये काफी अच्छा सेंटेंस है और इस तरह के सेंटेंसेस इस, इस, इस समय आप मान सकते हैं कि ट्रेंड में है या फैशन में है। फैशन कहना तो गलत होगा, लेकिन ट्रेंड में है। अब देखिए, after their marriages, after their marriage नहीं होगा, मैरिज दो हैं क्योंकि दो ब्रदर्स की अलग अलग मैरिज हुई है, तो यहां पर ये मैरिज जो वर्ड है ये गलत है। आफ्टर their marriages हम बोलेंगे, ए यहां पर सही आंसर होगा और सेकंड का ए इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, no sooner will the holiday holidays begin this beach will become very crowded. मतलब जैसे ही हॉलीडे स्टार्ट होंगी ये बीच जो है ये बहुत क्राउडेड बन जाएगा। तो अभी पिछले वीडियो क्लास में मैंने बताया था कि हार्डली के साथ हम क्या लगाते हैं, व्हेन. उसी तरीके से नो सूनर के बाद हम क्या लगाते हैं, देन. तो no sooner will the holiday begin, यहां पर एक क्लॉज खत्म हो गया, ठीक है। इसके बाद हम जो देन लगाएंगे वो यहां पर लगाएंगे, यहां देन की पोजीशन ये है, यानी ये जो दिया है ये बी में दिया है और बी कहां पर है इसमें, फर्स्ट में, तो आंसर क्या होगा, फर्स्ट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, इफ नीदर ऑफ देम, देखिए नीदर जो होता है, नीदर का मतलब क्या होता है, दोनों में से कोई भी नहीं, एक भी नहीं, तो एक वर्ड आ रहा है यानी सिंगुलर होता है। नीदर और ईदर जो होते हैं ये सिंगुलर होते हैं, ठीक है, दोनों में से या दो से ज्यादा में से एक भी नहीं, तो देम तो यहां पर सही है, लेकिन नीदर चूंकि सिंगुलर होता है इसलिए यहां पर ये जो वर्ड है ये गलत है, इज यहां पर आएगा। और ये पार्ट किसमें दिया है, बी में, तो इसका आंसर होगा आपका थर्ड, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन है और मैंने रिपीट किया है इस क्वेश्चन को, लेकिन इसमें कुछ कुछ अलग गड़बड़ है। नीदर ऑफ देम सिंगुलर होता है तो सिंगुलर वर्ब तो यहां पर दी है, लेकिन इसके अलावा इसमें क्या गलती है? If neither of them is to be trusted it is not at all advisable to invest. Farther होता है या फर्दर होता है? फार्दर का मतलब दूर जाना, फर्दर का मतलब अतिरिक्त। तो इसमें, इसमें हम ये बोल रहे हैं कि if neither of them is to be trusted, यदि दोनों में से, इसका मतलब यह है कि दो पार्टीज हैं और दोनों में से हम किसी पर भी ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं, इसीलिए आगे कोई भी चीज को इन्वेस्ट करना, ठीक है, एडिशनल इन्वेस्टमेंट करना सही नहीं होगा। तो यहां पर फार्दर ना लगाते हुए हम लगाएंगे फर्दर। फर्दर का मतलब होता है एडिशनल, यानी डी इसमें आपका सही आंसर होगा। और डी दिया है फोर्थ में, इसलिए फोर्थ इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट हम देखते हैं, please do not touch the door as it just has been painted. मतलब उस डोर को प्लीज टच मत करो क्योंकि उसको अभी अभी पेंट किया गया है। प्लीज do not, यहां तक सही है ये, टच that door यहां तक सही है, क्योंकि एज का मतलब है क्योंकि, एज it, it भी यहां पर सही है, as it, as it has just been, just को हम हैज और बीन के बीच में लगाते हैं, जस्ट को हम हैज और बीन के बीच में लगाते हैं, एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी है ये, इसलिए हैज और बीन के बीच में इसको हम लगाएंगे और डी इसमें सही आंसर होगा, तो इसका आंसर होगा आपका डी। तो कभी-कभी ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं जिसमें वर्ड तो सही है लेकिन उसका प्लेसमेंट गलत है, तो ऐसे क्वेश्चन भी, अ, पर्टिकुलरली SSC एग्जाम में या Banking एग्जाम्स में बहुत पूछे जाते हैं। अब ये देखिए, अ, कीप आवर प्रॉमिस, अपना वादा निभाना। कीप आवर प्रॉमिस का मतलब होता है अपना वादा निभाना, लेकिन we have, यहाँ पर हम कीप क्यों बोल रहे हैं, यहाँ पर हम केप्ट बोलेंगे ना, हैव के साथ तो हम केप्ट बोलेंगे, इसलिए ए इसमें आपका सही आंसर है। ए दिया है थर्ड में, इसलिए आपका आंसर होगा इसमें थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वन डे इन फ्यूचर, मतलब एक दिन भविष्य में, you will repent over what you have done today, मतलब जो आज आपने किया है उसके लिए भविष्य में आप किसी दिन आप उसके लिए पछताएंगे। तो रिपेंट का मतलब क्या होता है? रिपेंट का मतलब पश्चाताप करना, रिग्रेट भी इसको हम बोलते हैं, ठीक है, I am repenting. तो रिपेंट के साथ हम ये ओवर वर्ड नहीं लगाते, ये गलत है यहाँ पर, रिपेंटिंग ओवर नहीं, repenting what you have done, ठीक है। तो बी इसमें आपका सही आंसर होगा, फोर्थ इसमें आपका सही आंसर होगा। तो इस तरीके से ये टेन टेन क्वेश्चंस मैं ले रहा हूँ और ये बेस्ट क्वेश्चंस हैं। यदि स्पॉटिंग के क्वेश्चंस में आपको प्रॉब्लम आती है तो मेरे सभी वीडियो क्लासेस देखिए, मेरी सारी प्लेलिस्ट में जाके इन सभी वीडियो क्लासेस को देखिए।
और यदि ये वीडियो क्लास आपको अच्छी लगी है तो उसको लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करके मुझे बताएं और सब्सक्राइब जरूर करें। यदि मेरी पेड क्लासेस आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो examiny डॉट इन इस वेबसाइट पर जाके मेरी पेड क्लासेस Banking और SSC के लिए चल रही हैं, इनको आप ज्वाइन कर सकते हैं। हाईली यूजफुल ये क्लासेस हैं। और इंग्लिश सेक्शन में यदि कोई प्रॉब्लम है तो आपकी प्रॉब्लम पूरी जड़ से ख़त्म हो सकती है यदि आप ये मेरी पेड क्लासेस ज्वाइन करते हैं। तो इस साइट को आप ज़रूर विजिट करें, यहाँ पर आप साइन अप करें, उसके बाद आप कोर्स को जितनी वैलिडिटी के लिए आप चाहते हैं उतनी वैलिडिटी के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसका इंग्लिश वर्जन भी मैं अपलोड करूंगा, उसको भी आप ज़रूर देखें। इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.